नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है आज MotorBeam में। आप ज़रूर देख रहे हो कि मैंने TVS की टी शर्ट पहनी है, लेकिन मैं सिर्फ ये बाइक की बढ़िया बात नहीं करूंगा जो है TVS Raider 125, नहीं TVS Raider है 125 बस सब लोग चिपका रहे हैं क्योंकि 125 सीसी motorcycle है। और इसे कंपेयर करूंगा दो स्पेसिफिक मोटरसाइकिल के साथ। मेन है पल्सर NS 125 क्योंकि वो इसकी प्रॉपर कॉम्पिटिटर है, मॉडर्न मोटरसाइकिल है। और हाँ, और एक मोटरसाइकिल है जो काफ़ी लोग प्रीफर कर रहे हैं, वो है शाइन नहीं SP 125, क्योंकि ये दोनों मोटरसाइकिल्स रेडर और SP 125 एक मॉडर्न मोटरसाइकिल है और NS 125 उसकी एक प्रॉपर कॉम्पिटिटर बनती है। तो चलिए शुरू करते हैं और मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी लेनी चाहिए। NS 125 का डिज़ाइन, वेल अब ये डिज़ाइन बोरिंग हो चुका है क्योंकि ये NS 200 में, NS 160 में सब जगह कंटिन्यू किया गया था। शाइन SP 125, shine नहीं कहूँगा, सिर्फ SP 125 कहता हूँ। और इसका डिज़ाइन थोड़ा मॉडर्न लगता है, थोड़ा एजी लगता है, इसके बॉडी डिज़ाइन, बॉडी क्लोज भी काफ़ी अच्छे लगते हैं। लेकिन TVS Raider का डिज़ाइन वेल ये काफ़ी ज़्यादा अलग है। इसमें एजेस, कट्स, क्लूजेस बहुत सारे दिए जाते हैं। और हाँ, आपको LED headlight, LED tail light भी मिलती हैं। इसका डिज़ाइन बहुत ही यूनिक है। काफ़ी लोग को ये डिज़ाइन पसंद आया है, काफ़ी लोग को अच्छा नहीं लगता, लेकिन ओवरऑल ये मोटरसाइकिल दिखने में काफ़ी अच्छी लगती है, काफ़ी फ्रेश लगती है। आपको हैलोजन इंडिकेटर्स मिलते हैं सारी जगह। एक चीज़ ज़रूर नोट कीजिए कि आपको स्प्लिट सीट सेटअप मिलती है रेडर में और साथ ही साथ NS 125 में भी। 125 सीसी कैटेगरी में एक अकेली मोटरसाइकिल जिसको एक इंजन कॉल भी दिया गया है वो TVS Raider है। तो TVS Raider को बहुत सारे सेगमेंट फर्स्ट फीचर्स मिलते हैं, जैसे पावर मोड्स, आप इको मोड और पावर मोड में स्विच कर सकते हो। आपको पूरा डिजिटल क्लस्टर मिलता है जो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देता है, जैसे माइलेज वगैरह। Well Shine sorry SP 125 में भी आपको डिटेल्स मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको TVS थोड़े महीनों बाद एक बड़ा क्लस्टर के साथ जो एक्स कनेक्ट है वो उसके साथ प्रोवाइड करेगा और जो कनेक्टिविटी ऑप्शंस भी देगा। मतलब रेडर इसके प्राइस पे काफ़ी ज़्यादा जस्टिफाइड है। और हाँ, अगर प्राइस की बात करूँ तो NS 125 के सामने ये motorcycle Raider almost ten thousand rupees सस्ती है उसके टॉप मॉडल वेरिएंट में, और कंपेयर करें SP 125 से तो सिर्फ तीन हज़ार रुपये महंगी है कंपेरेटिवली। ये तीनों मोटरसाइकिल में आपको एक 124 पॉइंट समथिंग सीसी का इंजन मिलेगा, लेकिन पल्सर की बात करूँ तो सबसे ज़्यादा पावर मिलती है 11.6 bhp की, और सबसे ज़्यादा टॉर्क मिलता है आपको रेडर में 11.2 न्यूटन मीटर्स का। आपको सेम 11.2 11.3 bhp का पावर मिलता है आपको रेडर में, लेकिन टॉर्क थोड़ा ज़्यादा है। और हाँ, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, 0.5 0.6 का ही डिफरेंस है, लेकिन आपको उतना डिफरेंस भी बहुत ज़्यादा फील होगा क्योंकि रेडर काफ़ी हल्की है कंपेयर टू पल्सर। क्योंकि हमने होंडा की SP 125 को कंपैरिजन में रखा है तो उसकी वेट है 118 किलो, रेडर की वेट है 123 किलो, 123 केजीस, और पल्सर NS 125 की वेट है 144 केजी, मतलब ऑलमोस्ट 20 किलो का फ़र्क पड़ जाता है। ऑलमोस्ट एक बंदे को बिठा लो तो उतना फ़र्क आ जाएगा, वैसा डिफरेंस आपको पड़ता है।
अब काफ़ी लोग ये भी कहोगे कि रेडर का प्रॉपर कॉम्पिटिटर एक S P one twenty five है, लेकिन अगर हम सस्पेंशन की बात करें तो एन एस वन ट्वेंटी फाइव में आपको मोनोशॉक मिलता है पीछे और साथ ही साथ रेडर में भी आपको एडजस्टेबल मोनोशॉक मिलता है पीछे। फ्रंट सस्पेंशन तीनों मोटरसाइकिल में टेलीस्कोपिक है और सबसे कंफर्टेबल यहाँ पे कोई और नहीं रेडर है, क्योंकि इसकी सीट की डिज़ाइन साथ ही सस्पेंशन का सेटअप बहुत ही कंफर्टेबल है, बहुत ही सॉफ्ट है और सपल फील करता है नॉर्मल राइडिंग पे भी। आप उसको एडजस्ट कर सकते हो और हार्ड करने के बाद आपको फीडबैक बहुत अच्छा मिलता है। लेकिन फीडबैक किंग यहाँ पे पल्सर एन एस वन है क्योंकि उसमें आपको एक पेरीमीटर फ्रेम मिलती है, यहाँ पे आपको एक सादी डायमंड फ्रेम मिलती है बाकी दोनों मोटरसाइकिल्स में। अगर आपको माइलेज प्रेफरेंस चाहिए तो आप ज़रा भी ज़्यादा मत सोचिए, जाके गपचुप होंडा ले लीजिए, क्योंकि वहाँ पे आपको सबसे बेस्ट माइलेज मिलेगी और ग्यारह लीटर का फ्यूल टैंक मिलेगा, लेकिन फिर भी आप अच्छा डिस्टेंस जा पाओगे। सेकंड पे आती है पल्सर, क्योंकि आपको बारह लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है, लेकिन कंपेरेटिवली माइलेज थोड़ी कम है। इससे अच्छी माइलेज थोड़ी बहुत रेडर की है कि आपको 45 से 50 का माइलेज आराम से मिल जाएगा, लेकिन आपको सिर्फ 10 लीटर की फ्यूल टैंक मिलती है, इसी वजह से आपका राइडिंग रेंज थोड़ा कम है। अगर आप तीनों का टॉप मॉडल्स देंगे जैसे S P one twenty five, Raider या तो फिर पल्सर का टॉप मॉडल्स देंगे तो आपको फ्रंट डिस्क मिलेगी, सिंगल चैनल नहीं, आपको सिंगल चैनल एबीएस किसी में भी नहीं मिलता, कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम मिलती है यहाँ पे, लेकिन आपको तीनों में डिस्क ब्रेक मिलेगी। सबसे बेटर फीडबैक पल्सर का है क्योंकि वो बराबर जगह पर रुक जाती है। सेकंड पे आती है रेडर क्योंकि उसका फीडबैक थोड़ा सा स्वे करता है उसके वजन की वजह से, और पीछे का टायर इतना अच्छे से ग्रिप नहीं करता। कंपेरेटिवली सबसे कम ब्रेकिंग का फीडबैक मिलता है आपको एस पी वन ट्वेंटी फाइव में। अब मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आपको 80 सेक्शन का फ्रंट टायर मिलता है और 100 सेक्शन का रियर टायर मिलता है 17 इंच के अलॉयज पे दोनों रेडर में और पल्सर में भी। लेकिन एस पी वन ट्वेंटी फाइव में आपको एक 80 सेक्शन का 18 इंच पे डाला हुआ व्हील आगे और पीछे मिलता है जो काफ़ी पतला लगता है। लेकिन अगर आपको माइलेज चाहिए तो यस, ये टायर्स की वजह से, पतले टायर्स की वजह से अच्छा माइलेज मिलेगा आपको शाइन या सॉरी एस पी वन ट्वेंटी फाइव में। अगर मैं सीट हेड और कंफर्ट की बात करूँ, सबसे बेस्ट कंफर्ट और बेस्ट सीट हेड मिलती है आपको रेडर में, जो है सेवन एटी एम एम की। सबसे ज़्यादा टॉल नहीं है, छोटे लोगों के लिए काफ़ी अच्छे से एक्सेसिबल है। और हाँ, साथ ही साथ आप देखिए तो सबसे ज़्यादा ग्राउंड क्लियरेंस भी मिलता है आपको वन एटी एम एम का compare to all the other bikes. Pulsar की सीट हेड है आठ सौ एम एम और आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है वन सेवेंटी फाइव या वन सेवेंटी सिक्स एम एम का। और मैं शाइन या एस पी वन ट्वेंटी फाइव की बात करूँ तो उसमें आपको सेवन नाइन्टी एम एम की सीट हेड मिलती है और सबसे कम ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है वन सिक्सटी एम एम का। आपको अगर आपके पैसे बचाने हैं तो एस पी वन ट्वेंटी फाइव या तो फिर रेडर में आपको दो वेरिएंट्स मिलते हैं जो बिना डिस्क के साथ आ जाएंगे, लेकिन पल्सर एन एस वन ट्वेंटी फाइव में आपको स्टैंडर्ड डिस्क मिलती है, तो मतलब सिंगल वेरिएंट मिलता है। तीनों मोटरसाइकिल्स में आपको टोटल चार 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 कलर ऑप्शंस मिलते हैं, जिसमें रेडर के कलर्स काफ़ी सिंपल हैं, शाइन या एस पी वन ट्वेंटी फाइव में आपको ड्यूअल टोन कलर्स मिलते हैं और पल्सर के कलर्स वेल वो तो हर जगह भड़क है ही। अगर हम वन ट्वेंटी फाइव सीसी motorcycle का पूरा कैटेगरी देखें तो टी वी एस ने एक नया प्रॉपर बेस्ट कंटेंडर लेके आया है, क्योंकि अब हम टी वी एस रेडर को बेस्ट 125 सीसी मोटरसाइकिल का टैग दे सकते हैं। वेल, अब देखिए तो 125 सीसी स्कूटर्स में T V S Ntorq already perform कर रही है और मोटरसाइकिल्स में क्योंकि टी वी एस के पास कुछ नहीं था, उन्होंने रेडर लॉन्च की है और ये मोटरसाइकिल काफ़ी अच्छे फीचर्स के साथ आती है और प्राइस भी एकदम परफेक्ट है। हमने ये मोटरसाइकिल को ट्रैक पे टेस्ट किया है और हम काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हैं। ये मोटरसाइकिल प्राइस के लिए परफेक्ट है, फीचर्स भी बहुत अच्छे हैं, इंजन भी बहुत प्यारा है जो थ्री वाल्व वाला मोटर है और हाँ, ये मोटरसाइकिल डिसेंट माइलेज भी दे देती है। तो 125 सीसी मोटरसाइकिल अगर आपको लेनी है तो TVS Raider एक परफेक्ट ऑप्शन बन जाती है। आपको अगर पल्सर पसंद है तो आप वो ले सकते हो। आपको अगर बस माइलेज ही चाहिए तभी आप जाके शाइन या एस पी वन को प्रीफर कर सकते हो। शुक्रिया दोस्तों वीडियो को देखने के लिए। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।